है कि दोस्तों में आज आप सभी लिए कुछ ऐसा टिप औरेंट्री ले की आच्ऊ कि बशनोंगा और दोस्तों साथ ही साथ आपका टाइम भिशेंन और पैसे उसोस्ते हैं इस तोड़ा से छोटा साइज होता है आपने दिखाऊ का जहां पे हम जार लगाते हैं या पे प्लास्टिक लगी हुई होती है तो क्या होता है कि हमारे घर में किसी किसी घर में चुहे बहुत जादे आ जाते हैं मिक्सर मिक्सर को जूसर को ड्री कवर करें के था मैं इसको कबर कर सकते है. या कभ भी आ। पह रहा है है something कभी कभी रखते है तो लग works कीचन अब्डड़ कर शृत कर सकते हैं तो मैं इस हरा इस mans coming हा हुआ रहता है और इसको चूहे कि इसको कोई भी खाने वाला नहीं है बहुत इजली तरीके से हमारे जूसर मिक्सर सेफटी रहेगा और चूहा बिल्कुल भी इस पे धावा नहीं कर सकता है अब दोस्तों क्या होता है कि जब भी हमारे घर में कोई गेस्ट वगरा आ जाते हैं तो हम क्या करत तो आपको बिल्कुल भी हल लेने की ज़रूरत नहीं है जब भी आपको पूरे बनाता है बस इस तरीके से लंबे चेश से बड़े के तरह बना लेना है अब कटिंग करने के बाद आपको इसको प्रेस भी नहीं करना है बस देखे इस तरीके से आपको दबा देना है जैसे कि अब आप देख पा रहेंगे हमारी लोई बन के रेडी हो जाता है तो दोस्तों आपको इसमें 2-3 से बिल्कुल भी जरूरत नहीं पड़ेगा आप चाहे कोई कोई है मोटी पूरियां बनाना पसंद करता है कोई की बिल्कुल पतली पूरियां बनाना पसंद करता है कोई बड़ी कोई छोटी तो दोस्तों मैं तो बिल्कुल पतली पूरी बनाती हूं अब बिल्कुल यहीं साइज है मेरा इससे जादे बड़ी नहीं बनाती हूं जो भी पूरी बेली हैं उसको आपको च्हान के भी दिखाओंगे कि हमारी पूरी कितने बढ़ियां कितने मज़ेदार बनता है ना मैंने इसको आटे को मसला है ना मैंने लोई बनाय हुआ है तो चलिए हमारा तेल गरम हो चुका है अब मैं कड़ाई में पूरी डाल देहूं अब देखिए कितना बढ़िया यह पूरी फटा फट बन रहा है हमारे घर में एक गैस्ट दो गैस्ट अगर आ रहे हैं हम बहुत इसली तरीके से हम अपने घर म पूरी को आप जरूर करके दिखिएगा जो प्रोसिस मैंने बताया है बहुत ही खमाल की ट्रीक है तो देखिए एक से दो पूरिया मैंने डाले इसी से आपको पता चल गया हो कि मेरी जितनी भी पूरियां सारी अच्छी तरीके से फूल भी रहे हैं बिल्कुल यह जो है ब् पर नी कई बार ट्राइ कर रही हूं तो मैंने सुचा कि यह आप में भी शेयर कर दो क्या पता आपको भी कुछ समझ में आया तो आप इस ट्रीक को आप जरूर की जिएगा मैं यही ट्रीका आजमाती हूं तो चले देखिए मैंने इतनी सारी पूरियां बना ली है तो दोस् पहले ट्राइ फिर बाद में कोमेंट अभ देखें चान घ्युस्त थे कास्राइब है कि उतिक प्रछाऊ कर सभेस कि तूच struggling वहने हम यहीं कि इसको प्रशु घ्रचे कर देखं़Sub saç कि म्या को उतलए है मैं यहां पर तार लिगा हुआ है Ikर आपनी से इतने कितने के सबक्स् दो जारू जरासी हो जाती है तो इस तरीके से जाड़ो की बीच में डाल के पाद देखिए छारू प्हला देना है और पहलाने के बाद मुझे क्या करना मैं यह भी बताती हूं कि आपका जाड़ो दुग ना करेगा और दुगना चलेगा भी अब देखे जो बिंदी का पत्त जॉचो का नती जो मैं डल हुआ ऑदाल वाद मुझे एक रवड बेंड ले लेना है और परड बैंड को क्या अविया करना है अ के यहीं बेंड जो हम अपने बालों लेट को दों करने की बाद डपर अची तर इस जहां पर शिम एप्रोल पर ले तो हमें जाडू लगाने में काफी अच्छा भी लगता है जितना कुड़ा ड़स्ट रहता है काफी अच्छी तरीके से वर्ग भी करता है तो दोस्तों चोटा से ट्रीक है इस ट्रीक को आप जरू ट्राइब करके देखिएगा अब देखिए इसी भी खाली बोटल्स डे लिया है डूस्तों गराइब कर लिए लिए इसको घ्रिक्तिक कर लिए तो मुझे माउथ वाला पात्ते मुझे फिलाल अभी नहीं चाहिए तो इसको थोड़ा समय एकसार कर लेती हैं और एकसार करने के बाद में बताऊंगी कि मुझे आगे क्या करना है तो चलिए दोस्तों इसको मैंने एक सार कर लिया है तो फिलाल इसमें जो धक्कन लगा हुआ है अब आप देख पा रहे होंगे कि मैंने एक दूसरा धकन दिखाया है आपको और इस तरीके से दो धकन है तो देखे मेरे पा कटिंग कर लिया है लगवा कि हादा हादा इंच के गैप में तो अब मैं इसको बताती कि मुझे कैसे इस्तिमाल करना है तो जब भी हम पहले मुबाइल को चार्ज करते हैं तो मुबाइल का जो उपर से लीड है इसको निकाल के हमें एक पन्नी महां पे हैंकर देना है अब कर दो कि मैं जो शोटे बच्चे रहते हैं तो क्या करते है कि तार अगर लीड अगर लटका हुआ है तो मुझे टालने के कोशिच जादे करते हैं अब देखे हैं अब लिगाने निगे और चार्जर है कि इसको मुझे इसमेश में लगा देना हैhos Σी क्या होगा कि हमारा चार जो मैंने पाठ बचाया हुआ था अब मैं इसका रीज भी बताती हूं कि एक कपड़ा ले लेना है तो दोस्तों दिपावली का टाइम आ रहा है अब इस तरीके से अब देखिए यह नहीं कि दिपावली का ही उसमें यूज करना है मैं इसको आपको कई तरीके से बता रही हू अब देखिए एक मैंने कपड़ा ले लिया चाहिए पूछा ही ले सकते हैं एक इस्टीक मोटा से ले लेना है अच्छी तरीके से यानि कि इसके जो माउथ वाला पाठे ने इसमें टाइट ली आ जाए अब इसमें लगाने के बाद मुझे क्या करना है अब देखिए फरस्प कभी ऐसा होता है कि हमारा मतलब जूखने को मन नहीं कर रहा है या हमारे कमर में दर्द हो रहा है या हमारे घुटनों में दर्द हो रहा है अगर चोटे-चोटे बच्चे रहते हैं तो क्या करते हैं क वो कोई साभी पसंद आता है तो प्लीज दोस्तो हमारे वीडियो को लाइक कर देजिएगा चैनल को पहली बार सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजेगा और साथी साथ गाम और सहर का नाम बताने नहीं बुलिएगा कि आप लोग हमारे वीडियो कौन से गाम कौन से शहर से दे झाल झाल झाल